आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने question की photo खीचो उसे crop करो और तुरंत वीडियो solution पाओ डाउनलोड नाओ तो देखें बहुत simple question है आपको बताना है कि कितने student ऐसे हैं जो more than one subject को like करते है तो यहां हमें पता है total student जो है वो है 16 और उसके बाद निकाल लेगे हम only one subject like करने वाले one subject like करने वाले निकालना काफी एजी रहेगा क्योंकि वो हमें data separate given है तो algebra को like करने वाले हैं 12 plus geometry को like करने वाले हैं 13 plus 10 ऐसे हैं जो trigonometry को like करते हैं और 8 ऐसे हैं जो कि like करते हैं physics को जबकि बाकी सब ऐसे हैं जो other than more than one subject को like करते हैं तो यह जो counting होगा इसको अगर मैं calculate करूँ तो it will become 12 and 13 25 plus 10 35 plus 8 equals to 43 तो total मेरा जो number है वो कितना हो जाएगा more than one subject वाले more than one subject वाले अगर मैं student को count करूँगा तो वो मेरा यही से मिल जाएगा मुझे अब it will become 60 minus 43 that is equals to 17 student क्योंकि 43 student ऐसे हैं जो सिर्फ एक subject पसंद करते हैं इसका मतलब यह हो गया कि total student में से minus कर दूँगा तो मुझे number मिल जाएगा जो एक से ज्यादा subject को पसंद करने वाले हैं और वो होगा 17 option check करते हैं तो the fourth option will be my right answer Thank you Classics to 12 से लेके NEED IIT जेही means और advance के लेवल तक 10 million से जादा students का भरोसा आज ही डाउनलोड करें डाउटने टाप या WhatsApp कीचे अपने डाउट्स आच चारसो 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 पर